हा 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 अब पूरे इंडिया में मेरा कोई मुकाबला नहीं कर सकता। जितनी गाड़ियाँ पूरे सेगमेंट में बिकती है, मैं अकेला बिक जाती हूँ, कोई मेरे आसपास ही नहीं है।
पर यार ऐसी बात नहीं है, इतना शो मत कर, भले मैं तेरे जितना ना बिकूं, लेकिन फिर भी थोड़ी बहुत बिकी जाती हूँ और लोग मुझे तेरे से कंपेयर करते ही है तो ऐसे शो ऑफ़ करने की कोई बात नहीं है।
अबे तू तो चुप ही रहे, एक 2.0 लीटर के इंजन के साथ मेरे आगे चौड़ा हो रहा है। पहले जब तेरे पास 3.2 वाला था, तब तो मैं तुझे कंपटीशन मानता भी था, अब तो कोई कंपटीशन ही नहीं है। अबे तो इंजन की बात है ना, ले मेरे पास 218 हॉर्स पावर है, तेरे पास 200 है, क्या बिगाड़ेगा मेरा? ओ चाइनीज़ मैक्सस डी नाइनटी तू तो चुप ही रहे। जा जाके अपने एडीएस सिस्टम से ब्रेकें वगैरह लगा, मेरे आगे तो बोलने की ज़रूरत नहीं है।
अब मुझे कुछ करना पड़ेगा इस फॉर्चुनर का, कुछ ज़्यादा ही चौड़ा हो रहा है।
तो इसलिए Jeep Commander या फिर Jeep Meridian Launch हो रही है, जो कि इंडिया में फॉर्चुनर से राइवल करेगी, जिसमें आपको फॉर्चुनर से बढ़िया ऑफ़ रोडिंग मिलेगी और आपको जीप का डीएनए मिलेगा, जिसमें आपको बढ़िया पार मिलती है और आपको बढ़िया लुक्स मिलती है। और मैं मानता हूँ कि ये लौती गाड़ी होगी Endeavour के बाद, जो कि इंडिया में फॉर्चुनर को थोड़ी बहुत टक्कर दे पाएगी और उसका रीज़न आपको बाद में बताता हूँ, बाकी वीडियो देखो। इस गाड़ी का कनेक्शन या फिर Jeep Commander का कनेक्शन Jeep Compass से वैसे ही होगा, जैसे आपको ह्युंडा अल्काजर का ह्युंडा क्रेटा से मिलता है और टाटा सफारी का टाटा हैरियर से मिलता है, जिसमें जो दोनों गाड़ी है उनमें आपको सेम व्हील बेस मिलेगा, आपको सेम इंजन मिलेंगे और आपको थोड़े बहुत डिफरेंस मिलेंगे पार में, लुक्स में और interior में। बाकी जो गाड़ी है दिल से एकदम सेम है। तो इस गाड़ी में आपको ऑलमोस्ट वही वाला interior मिलेगा जो कि आपको Jeep Compass में मिलता है, जो कि बहुत ही बढ़िया क्वालिटी वाला है पहले से। और पहले वाला तो ह्युंडई क्रेटा से भी बेकार था, लेकिन अब आपको बहुत ही ज़्यादा तगड़ा मिलता है, जो कि मर्सिडीज के लेवल का है। और इसकी जो टीजर वीडियो है उससे पता चलता है कि जो interior का लेआउट है और जो सीट्स का डिज़ाइन है आपको ऑलमोस्ट सेम मिलता है Jeep Compass वाला, लेकिन जो क्वालिटी है आपको थोड़ी बढ़िया मिलने वाली है, जिसमें आपको जो सीट्स का लेदर है आपको सुएड वाला मिलता है और साथ ही में आपको बर्फी वाला डिज़ाइन मिलता है, जो कि अगर आप अपनी गाड़ी में सीट कवर लगवाने जाएँगे तो आपको ऐसे सीट कवर वाले बोलते हैं कि इस वाली सीट कवर में बर्फी वाला डिज़ाइन है, <laughs> तो वो पता नहीं सेंस कैसे बनती है बर्फी की और गाड़ी के सीट के डिज़ाइन की। डैशबोर्ड में आपको वही 10.2 इंच की स्क्रीन मिलने वाली है, जिसमें आपको बहुत ही बढ़िया कनेक्टिविटी मिलती है और आपको बहुत ही बढ़िया टच मिलता है। और इस वाली स्क्रीन में आपको 360 डिग्री कैमरा मिलेगा, जिससे आपको पक्षी का नज़रिया दिखेगा आपकी गाड़ी का, जो कि बहुत ही कूल लगता है। एक आपको फुली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलेगा, जैसे आपको Jeep Compass में मिलता है, जिसमें आपको बहुत ही बढ़िया क्वालिटी मिलती है, पर उसमें ये कमी है कि उसमें आप carversal की वीडियोस नहीं देख सकते, <laughs> तो वो थोड़ी बेकार बात हो गई। और मेरा एक चैलेंज है आप सब carversal प्रोज के लिए कि मैंने एक नया चैनल बनाया है जिसका नाम है aristocar, जिसमें मैं गाड़ियों की शॉर्ट वीडियोस बनाता हूँ। तो आप सबको उसको जाके सब्सक्राइब करना है और देखते हैं कितने सब्सक्राइबर हो पाते हैं। वैसे मेरा टारगेट है दस करोड़ सब्सक्राइबर का, लेकिन अगर आप दस हज़ार भी कर दो तब भी बहुत ही बड़ी बात है। तो देखते हो पाते हैं या फिर नहीं। और बाकी हम कमांडर में आते हैं, <laughs> बहुत ही बातें हो गई। और इस गाड़ी में आपको एम्बिएंट लाइटिंग मिलने वाली है, जिससे इस गाड़ी में आपको बढ़िया मजे आएँगे मूड बनाने में। आपको एल्पाइन का ऑडियो सिस्टम मिलेगा, जो कि आपको Jeep Compass में मिलता है, जिसमें आपको बढ़िया क्वालिटी मिलती है और आपको बढ़िया बढ़िया मजे आएँगे। दुनिया के सबसे बेस्ट डीजे जिसका नाम है डीजे जमीर, उसके गाने सुनने में तो क्या बुराई है इस गाड़ी को लेने में। फिर जो इसकी सेकंड रो सीट है उसमें आपको सिक्सटी फोर्टी का स्प्लिट मिलेगा, जिससे आप फोल्ड करके थर्ड रो सीट में जाएँगे, जो कि सही है। और जो थर्ड रो सीट है उसकी जो स्पेस है पता नहीं क्या होगी, लेकिन जो Jeep Commander बाहर आती है चाइना में, तो उसमें आपको काफी सही स्पेस मिलती है थर्ड रो सीट में, तो इसमें भी एक्सपेक्टेड है और एक्सपेक्टेड क्या होनी चाहिए। थर्ड रो सीट में बढ़िया स्पेस, ताकि आप आसानी से इस गाड़ी में बढ़िया बढ़िया मजे ले पाए थर्ड रो सीट में भी।
इसमें आपको Panoramic Sunroof मिलने वाली है, जो कि Jeep Compass में भी आती है, जिसमें अगर आपको खड़ा होना आप हो सकते हैं। लेकिन इतनी गर्मी पड़ रही है कि होइएगा मत, क्योंकि आपकी स्किन बर्न नहीं होने वाली, आपकी स्किन फ्राई हो जाएगी इतनी गर्मी में। इस गाड़ी में आपको बाहर मिलेगा 1.3 लीटर का इंजन। और अब आप कहेंगे कि कैसे पागलों वाली बातें कर रहे हैं, इतनी बड़ी गाड़ी, लेकिन 1.3 लीटर इंजन, इससे बड़ा तो एक्स वी थ्री डब्ल्यू में आता है। तो ये वाला इंजन इंडिया में नहीं आने वाला, इंडिया में से कोई लेगा ही नहीं। इंडिया में आएगा 2.0 लीटर का डीजल इंजन, जिसमें आपको 200 हॉर्स पावर मिलेगी, जो कि 170 से इंक्रीज होगी, और आपको चार सौ साढ़े चार सौ एनएम का टॉर्क मिलेगा, जो कि सही है। और साथ ही में काफ़ी सारे लोग कह रहे हैं कि इस गाड़ी में आपको 48 वोल्ट की माइल्ड हाइब्रिड टेक्नोलॉजी मिलेगी, जिससे इस गाड़ी में आपको बढ़िया एफिशिएंसी मिलेगी। और ऑब्वियसली इसकी जरूरत भी है, क्योंकि इंडिया में 108 का <laughs> पेट्रोल हो रखा है, तो थोड़ी महंगी पड़ती है गाड़ी चलानी। पर एक इसमें डाउट है कि जैसे एम जी हेक्टर में भी आपको ये वाली टेक्नोलॉजी मिलती है, लेकिन उस गाड़ी में आपको इस वाली टेक्नोलॉजी से 6 की एवरेज मिलती है, जो कि कुछ ज़्यादा खराब है। तो जीप को इसमें एडवाइस है कि इसकी एफिशिएंसी में ध्यान रखना, स्पेशली अब के टाइम में। इस गाड़ी के लुक्स अभी कुछ कंफर्म नहीं है, लेकिन जो जीप कमांडर चाइना में आती है उसके जैसे इस गाड़ी के लुक्स होने वाली है, जिसमें आपको सामने सेवन स्लैट वाली ग्रिल मिलने वाली है, जिसके लिए जीप के बीच में और महिंद्रा के बीच में लड़ाई होती रही और एंड में जो विनर निकला वो थी जीप। और इसमें आपको Jeep Grand Cherokee की तरह आपको सामने पतली लाइट्स मिलने वाली है, जो कि एलईडी मैट्रिक्स टेक्नोलॉजी में मिलेगी। साथ ही में आपको साइड में लंबी लुक्स मिलेगी, जो कि एकदम सीधी होने वाली है, जैसे हर एक जीप में आती है। आपको बड़े 19 इंच के व्हील्स मिलेंगे, जो कि मैं कह रहा हूँ कि होने चाहिए, क्योंकि 18 इंच के तो Jeep Compass में आ रहे हैं, तो इसमें 19 इंच के होने चाहिए। साथ ही में आपको एकदम स्ट्रेट रूफ लाइन मिलती है और आपको पीछे पतली वाली लाइट्स मिलने वाली है, जो कि इसकी टीजर वीडियो से पता चल रही है। जो चाइना में जीप कमांडर आती है उस गाड़ी की जो लेंथ है वो 4.9 मीटर्स की है, तो मतलब इस गाड़ी की जो लेंथ होने वाली है वो इंडिया में Toyota Fortuner से थोड़ी बड़ी होगी, लेकिन जो एम जी ग्लॉस्टर आती है उससे थोड़ी कम होगी, क्योंकि उसकी 5 मीटर की लेंथ है, कुछ ज़्यादा बड़ी गाड़ी है। और भाई पर एक बात है कि चाइना में गाड़ियाँ बहुत बढ़िया बन रही है आजकल। जो इस गाड़ी का प्राइस है इंडिया में एक्सपेक्टेड है पैंतीस से लेकर पैंतालीस लाख के बीच में, <laughs> जो कि बेस्ट रहता है किसी यूट्यूबर को बताने के लिए इस वाले सेगमेंट में, क्योंकि सारी गाड़ियाँ इस वाले प्राइस पॉइंट में आती है। और जिसका लॉन्च है 2022 के मिड में एक्सपेक्टेड है, पर लेकिन ये गाड़ी इंडिया से पहले ब्राजील में लॉन्च हो जाएगी, क्योंकि वहाँ पे इस गाड़ी के यूट्यूब चैनल पे वीडियो आनी शुरू हो गई है टीजर वाली, तो इसलिए इसका लॉन्च वहाँ पे काफ़ी पास है। और अगर आपको याद हो कि पाँच मिनट पहले मैंने कहा था कि ये गाड़ी लौती गाड़ी है Ford Endeavour के बाद, जो कि मुझे लगता है कि Toyota Fortuner से राइवल कर सकती है। और वो इसलिए क्योंकि जब मैंने इंडिया में जीप की सेल्स को एनालाइज करा तो इंडिया में जीप के अराउंड हर एक महीने आठ सौ साढ़े आठ सौ यूनिट बिकती है, जिसमें जो Jeep Compass है मेन गाड़ी है, और उसके मिड स्पेक का प्राइस इंडिया में अराउंड 25 लाख का है और जो टॉप एंड स्पेक है अराउंड 34 लाख रुपए का है। तो इसलिए अगर Jeep Commander India में अराउंड 40 लाख के दाम में आती है तो इसलिए इसके एक्सपेक्टेंसी काफ़ी ज़्यादा इंडिया में अराउंड चार सौ साढ़े चार सौ बिकना पर मंथ की, जो कि ऑब्वियसली फॉर्चुनर के लेवल की नहीं है, लेकिन तब भी इसके सेगमेंट की थर्ड बेस्ट सेलिंग बन सकती है। तो अब देखते हैं इस गाड़ी का क्या होता है इंडिया में लॉन्च के बाद।